गाइस आज बात करेंगे जो मैनफोर्स टेबलेट होती है वो कौन-कौन से लोग नहीं ले सकते अगर लोग लेंगे तो उनको क्या परिशानी हो सकती है और उनको क्यों नहीं लेना चाहिए यह मैं इस वीडियो में बताऊंगा क्यों मैंने और वी मैनफोर्स से बहुत सारी वीडियो बाद नहीं है उसमें भी डिटेल से मैंने बताया कि मैनफोर्स टेबलेट को कैसे इस्तेमाल में लाना चाहिए तो इस वीडियो में बताऊंगा कौन से पुरुस हैं या इसको इसको इस्तेमाल नहीं कर सकती है यह लास्ते देगे तब यह आपको समझ में आएगा चले गाइस बिन देरी के सुरू करते हैं वीडियो मैं हूँ डॉक्टर सुलेमान और आप देख रहे हैं डेक्स अब्बान यूट्योब चैनल गाइस आज हम बात कर रहा है मैं फोर्स टेबलेट को कौन को नहीं ले सकता यानि किन पेशेंट को और किन व्यक्तिव को इस ट दोरान जो बढ़ जाता है जिसकी बीपी अगर जिसका बड़ा होता है और बढ़ जाता है तो उसको प्रोब्लम हो सकती है इसलिए उसको जिसका बीपी बड़ा रहता वो मैं फोर्स टेबलेट को कभी ना लें दूसरा नमबर पाता हार्ट पेशेंट अगर किसी को दिल की अगा यह बगेरा हार्ट फीलिर की शिकायत है एक या दो स्टॉक आ गये हैं तो उसको भी इस्टेबलेट को नहीं लेना चाहिए अगर हार्ट पेशेंट होता है यानि जो पेट में बच्चा होता है उसको भी नुक्सान दे सकती है इसलिए पेग्णेंसी में इस टैबलेट को भी अबोइट किया जाता है चोथा होता डायग्वेटिक पेशेंट अगर कोई सुगर की बीमारी है किसी को सुगर बढ़ा रहता तो उसको भी बढ़ा दे में रहता तो वी इस टैबलेट ऑले अगर भी इस टैबलेट को ने अगर दे दे में और प्रोब्लम न वहिता है तो उसको भी प्रोब्म औरव जाधा हो सकती है तो यह गाइस मैंने बताया कि Manforce टेबलेटों कौन से पांच ऐसे लोग है या व्यक्ति हैं पूरू से महिलाए हैं जो नहीं ले सकती हौपसोग आपको पूरा समझ में आगे हो समझ में करें प्रेश वीडियो को शेयर करें और चैनल को सस्काइब करें और भी मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई हैं उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया आप बड़ी डिटेल हैं मैंने एक टेबलेट के बारे में डिटेल में बताया है उनको भी जाके आप देख सकते हैं चले गास ऐसी नोलेजिवल वीडियो के साथ मिलते हम अगली झाल